Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ द हिंदू के कुछ इंपॉर्टेंट dailyvocabs का डिस्कशन करता हूं। तो उसी सिलसिले को हम कंटिन्यू रख रहे हैं और आज ये डे 48 है जिसमें मैं एंटर कर चुका हूँ। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं वीडियो में आज क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर दो। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं वीडियो में आज क्या है। तो आज हम बात करें अगर तो जो पहला वर्ड है हमारे पास वो है हेराल्ड। हेराल्ड एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है to be a sign that something is going to be happen soon. तो एक, अ, साइन मिलना, एक संकेत मिलना कि कुछ आने वाले कलों में होने वाला, आने वाले कल में होने वाला है। ठीक है, एक संकेत मिल जाना पहले से ही किसी चीज़ का। ठीक है, जैसे आजकल जो हमारा, अ, मतलब, अ, वो सैटेलाइट्स का ज़माना आ गया ना, तो आजकल जब, अ, हरिकेन कुछ या कोई समुद्री तूफान आने वाला होता है तो पहले से पता चल जाता है। क्यों पता चल जाता है? क्योंकि उसमें भंवरे बढ़ना शुरू हो जाती हैं समुद्र में और वो चीज़ हम सैटेलाइट से देख लेते हैं। ठीक है, तो ये कह सकते हो हेराल्ड है। ठीक है, हेराल्ड वो उसको बोलते हैं। ठीक है, उस पर्टिकुलर टर्म को। Synonyms देखो, सिग्नल होना, इंडिकेशन होना। एंटोनिम की अगर बात करें तो रिट्रैक्टेड और ओवर्ट, मतलब कोई भी चीज़ पता ना होना उसके बारे में। ठीक है, ये होता है। अगर बात करें हम सेंटेंस में इसको कैसे यूज किया गया है, the minister speech heralded a change of policy. तो जो मिनिस्टर की स्पीच थी वो उसने हेराल्ड किया, उसने एक साइन दिया कि पॉलिसी बदलने वाली है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है रेजेड। रेजेड एक वर्ड, वर्ब होती है, इसका मतलब होता है to completely destroy a building, town etcetera so that nothing is left. तो किसी चीज़ को ना पूरी तरह से ध्वस्त कर देना, नष्ट कर देना, उसको बोलते हैं razed, R A Z E D. ठीक है, आ, बात करें Synonyms की तो डिस्ट्रॉय कर देना, डिमोलिश कर देना, और एंटोनिम की तो रेज करना, सेटअप करना, किसी चीज़ को बढ़ाना या स्थापित करना। ठीक है, तो उसका सेंटेंस में अगर यूज़ देखें तो the fire razed the building to the ground. तो जो फायर थी उसने रेज्ड कर दिया क्या, किसी चीज़ को गिरा दिया, मतलब तहस नहस कर दिया किसी चीज़ को, बिल्डिंग को, जो, आ, मतलब जो बिल्डिंग थी उसको ज़मीन में गिरा दिया, ज़मीन में नष्ट कर दिया। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है डेटर्ड। डेटर्ड एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है to make somebody decide not to do something. तो <clears throat> किसी को ये कहना, बताना कि आप ये काम मत करो, वो किसी भी रीज़न को लेके हो सकता है। तो किसी को अगर आप ये मना कह रहे हो कि ये पर्टिकुलर वर्क आपको नहीं करना है, ठीक है, तो आप क्या कर रहे हो, डेटर कर रहे हो। ठीक है, Synonyms देखो तो वार्न करना, कॉशन करना। एंटोनिम की अगर बात करें तो इनकरेज और एप्रिशिएट करना। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज किया गया है तो the some potential buyers will be deterred by the price. तो जो कुछ पोटेंशियल बायर थे, पोटेंशियल बायर का मतलब होता है जो जिनमें ताकत थी, जिसमें क्षमता थी कि वो खरीद सकते हैं, will be debtor, वो डेटर हो गए, मतलब उन्हें वार्न, वार्निंग मिल गई कि जो प्राइस है वो थोड़ा सा गड़बड़ है, थोड़ा सा अभी उस लेवल का नहीं है जिस लेवल पर हम खरीदना चाह रहे हैं। ठीक है, तो वो डेटर हो गए, उन्हें पता चल गया उन्होंने कहा कि आ, मतलब हम इस चीज़ को नहीं खरीद सकते, क्यों? क्योंकि उसमें कुछ तो गड़बड़ है प्राइस में, चाहे वो ज़्यादा है चाहे वो कम है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं अनफेज्ड। अगला वर्ड है, उसका इसका मतलब मतलब ये एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है नॉट वरीड और surprised by something bad और अनएक्सपेक्टेड that has happened. तो ऐसा इंसान जो मतलब उसके साथ अगर कुछ गलत हुआ या अनएक्सपेक्टेड हुआ, जिस जो उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था हो गया, उसके बाद भी उसे कोई परवाह नहीं उस चीज़ की, कोई फिक्र नहीं उस चीज़ का, ठीक है, वो कह रहा बंदा ठीक है कोई बात नहीं। तो अनफेज्ड, फेज्ड मतलब होता है शॉक हो जाना, ठीक है, अनफेज्ड मतलब परवाह ही नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है, ठीक है, होता है ना, सबसे बढ़िया ऐसे लोग होते हैं। चलो Synonyms देखो, काम होना, कंपोज होना। एंटोनिम की बात करें तो ईजिली फ्राइटेन मतलब जल्दी डर जाना, ईजिली अपसेट जल्दी उदास हो जाना, ठीक है। और बात करें इसका सेंटेंस में कैसे यूज़ किया गया है तो she seem unfazed by her sudden success and fame. तो उसे ना बड़ा मतलब उसे देखा गया कि वो बड़ा अनफेज्ड थी, वो सरप्राइज नहीं थी जिसको सडन सक्सेस मिली, अचानक से जो सक्सेस मिली, अचानक से जो फेम मिली उससे, क्यों? क्योंकि शायद उसे पता होगा कि ये तो होना ही था, ठीक है, तो हो सकता है ऐसा, या शायद उसे ये भी ना पता हो कि ये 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 हो ही सकता है, लेकिन उसे कोई परवाह नहीं था क्योंकि उसकी मेहनत अपनी मेहनत में लगी होगी। कई लोग ऐसे होते हैं ना जो मेहनत बहुत करते हैं तो उन्हें नहीं पता होता कि यार ऐसा भी हो सकता है, है ना। चलो नेक्स्ट देखो, अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है माउंटिंग। माउंटिंग एक एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है समथिंग is increasing continuously, कोई ऐसी चीज़ जो लगातार बढ़ रही है, ठीक है, उसे कहते हैं माउंटिंग करना, ठीक है, माउंट करना। और Synonyms की बात करें तो एसेंड करना, क्लाइंब करना। एंटोनिम की अगर बात करें तो डिक्रीज और डिमिनिश करना। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज़ किया गया है तो the pressure mounted as the crisis continued. तो जो प्रेशर था वो बढ़ने लगा जब क्राइसिस लगातार, क्राइसिस मतलब होता है कमी किसी चीज़ की, बढ़, लगातार बढ़ बढ़ी ना, क्राइसिस क्राइसिस बढ़ी तो जो प्रेशर था वो भी बढ़ने लगा, ठीक। चलो नेक्स्ट देखो, अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है इम्पेरेटिव। इम्पेरेटिव एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है वेरी इंपॉर्टेंट और अर्जेंट, कोई ऐसी चीज़ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अर्जेंट है, ठीक है, वो होती है इम्पेरेटिव। Synonyms देखें तो क्रूशियल है, क्रिटिकल है। एंटोनिम की अगर बात करें तो अनइम्पॉर्टेंट है और ऑप्शनल है। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज किया गया है तो it is imperative to study at least eight hour in a day. तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आज के ज़माने में कि आपको आठ घंटे मिनिमम पढ़ाई करनी है दिन में, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है, बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है, ठीक है। एक बच्चा घर पे बैठ के बारह बारह तेरह तेरह घंटे ऑनलाइन पढ़ाई कर रहा है, ठीक है। तो आपको ये तो आठ घंटे तो एक रूटीन बना के चलना कि आठ घंटे डेली पढ़ना है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। और बीच में एक दिन का रेस्ट ले लो संडे को, उस दिन सारा रिवाइज कर लो, रिवाइज कर लो जो आपने पिछले छः छः दिनों में पढ़ा है, ठीक है।
चलो नेक्स्ट देखो, अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है ग्लेरिंग। ग्लेरिंग एक एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है वेरी इजी टू सी और शॉकिंग। कोई ऐसी चीज़ जो बहुत आसानी से दिख रही है या सी या, या फिर बहुत मतलब शॉक करने वाली चीज़ है ना, कोई ऐसी चीज़। तो Synonyms देखो इसके, तो ऑब्वियस है, कॉन्स्पिशियस है। एंटोनिम की अगर बात करें तो डिम है, सॉफ्ट है, मतलब दिख नहीं रहा, ठीक है। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज़ किया गया है, तो I never saw such a glaring example of misrepresentation. तो जो जो प्रेजेंटेशन हुई है, जो मिस रिप्रेजेंटेशन हुई है, जो ये चीज़ हुई है, मैंने ऐसा एग्जाम्पल कभी देखा ही नहीं, मतलब ऐसा कोई करी नहीं आज तक मैंने, जैसा तुमने कर दिया, इस सेंटेंस में ऐसा बोला गया, जैसा तुमने कर दिया ऐसा मैंने आज तक कहीं देखा ही नहीं, ठीक है। चलो, इतना घटिया ऐसा कह सकते हो। और बात करें सॉरी नेक्स्ट जो वर्ड है हमारे पास वो है arbitrary, arbit arbitrary arbi arbitrary arbitrary होगा, ठीक है। एडजेक्टिव, इसका मतलब होता है not seeming to be based on any reason और प्लान एंड समथिंग सीम अनफेयर। तो कोई ऐसी चीज़ ना जो बेवजह है, जिसे कहते हो बेवजह है, <clears throat> कोई प्लान नहीं फॉलो कर रहा, किसी चीज़ के पे बेस्ड, किसी अच्छे प्लान पे बेस्ड नहीं है। तो वो हिंदी में पढ़ो, किसी भी कारण या योजना पर आधारित नहीं है होना और कभी-कभी अनुचित प्रतीत होना और कभी-कभी ऐसा लगे गलत है ये चीज़ ना, तो आर्बिट्रेरी, आर्बिट आर्बिट्रेरी आर्बिट्रेरी होगा, ठीक है। इसका प्रोनाउंसिएशन होगा आर्बिट्रेरी, ठीक है। Synonyms देखो तो रैंडम है, अनप्रेडिक्टेड है। एंटोनिम की बात करें तो रैशनल है, रीजन है, किसी किसी पर्टिकुलर चीज़ का रीज़न है ये, ठीक है, क्यों किया जा रहा है वो एक रीज़न दे रहा है उसका। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज़ किया गया है, तो I don't know why I choose that one, मुझे नहीं पता मैंने ये क्यों चूज़ किया। It was an completely arbitrary arbitrary decision. तो ये कम्प्लीटली मतलब ऐसे मतलब अचानक से ले लिया गया डिसीजन है, मुझे नहीं पता मैंने वो चीज़ क्यों चूज़ की, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, अगला जो वर्ड है वो है एलिनिएट। एलिनिएट <clears throat> एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है to make people feel that they cannot share your opinion any more. तो किसी इंसान को ये फील करा देना कि अब आप मेरे ओपिनियन शेयर नहीं कर सकते, मतलब इसका क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप उस इंसान से दूरी बना रहे हो, आप अपने उस इंसान को अपने ओपिनियन दे ही नहीं रहे हो, ठीक है। आप उस, उस किसी इंसान को अपने बारे में बताओगे ही नहीं तो वो तीसरे के बारे में कैसे बताएगा। अगर आप बताओगे तो शायद वो बता सकता है, लेकिन आप बताओगे ही नहीं, जब आपके बारे में उसको पता ही नहीं होगा तो वो तीसरे बारे में कैसे बताएगा। मतलब होता है एलिनिएट मतलब दूरी बनाना, ठीक है, एक दूसरे के आपस में एक दूसरे से दूरी बना लेना, ठीक है। लोगों को यह महसूस कराने के लिए कि वे अब आपकी राय साझा नहीं कर सकते, इसको हिंदी में कहेंगे, ठीक है। Synonyms देख लो तो स्ट्रेंज और टर्न अवे मतलब दूर हो जाना, और एंटोनिम की बात करें तो यूनाइट होना और कंबाइन होना, ठीक है। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज़ किया गया है, तो the prime minister's new policy on defence have alienated many of his supporters. जो प्राइम मिनिस्टर की नई पॉलिसी थी डिफेंस को लेके, उसने एलिनिएट मतलब दूर कर दिया कई सारे उनके सपोर्टर्स को, ठीक है।
चलो नेक्स्ट देखो, तो नेक्स्ट नहीं है, आज मेरे पास इतने ही वर्ड थे। आज के दो इंपॉर्टेंट वर्ड हैं इंपेरेटिव और अनफेज्ड। कोशिश करिए एक सिनोनिम एक एंटोनिम कमेंट बॉक्स में कमेंट करने के लिए दोनों की, इसके भी एक सिनोनिम एक एंटोनिम, और कोशिश करिए एक सेंटेंस बनाने की, ठीक है। तो होप करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.